ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाए की रोजी चीनने का काम कर रहे हैं क्या है नरेगा यूजना भारती संस्त द्वारा दो फरवरी 2006 को राश्ट्रे ग्रामीन रोजगार गारंटी अधीनियम दो हजार पांच यूजना ग्रामीर शेत्रों में रोजगार शुरू करने के लिए प्रारम की गई ग्रामीर विकास मंतराले द्वारा कार्यानवित राश्ट्री ग्रामीर रोजगार गारंटी अदीनियम नरेगा 2005 सरकार का प्रमुक कारिक्रम है जो गरीबों की जिन्दगी से सीधा तोर पर जुड़ा हुआ है और जो व्यापक विकास को प्रोटसाहन देता है ये अदीनियम विश्व में अपनी तरहा का पहला अदीनियम है जिसके तहत अभूत पूर्व इसका मकसद है ग्रामीर छेत्रों के परिवारों की आजीवी का सुरक्षा को बढ़ाना इसके तहत हर घर के एक व्यस्क सदस्य को एक वित्वर्ष में कम से कम सौ दिनों का रोजगार दिये जाने की गारंटी है ये रोजगार शारिदिक श्रम के संदर्व में है और उस व्यस्क व्यक्ति को प्रदान किया जाता है जो इसके लिए राजी हो इस अदिनियम का दूसरा लक्ष है कि इसके तहत टिकाव परिसंपत्यों का स्रजन किया जाए और ग्रामी निर्धनों की आजीविका के आधार को मजबूत बनाया जाए इस अदिनियम का मकसद सूखे जंगलों के कटान म्रदा रक्षन जैसे कारणों से पैदा होने वाली निर्धनता की समस्या से भी निपटना है ताकि रोजगार के अबसर लगातार पैदा होते रहे मैं पंच पर हिरा रामचला पंच पद पर कार्य रत हूं अभी जी आपकी ये पंचायत बनिया गाउं में जो तलाब का चावडी करन रोजगार गारेंटी के अंतरगत मन्रेगा मजदूरों के माध्यम से जो होना था ये तमाम कार्य को क्या ग्राम सभा में पेश किया गया था वाट पंचों के सामने पेश किया गया था ये तो जानकारी नहीं था मुझे ये जानकारी मिला कि उसके बाद जब यह नरेंगा काम चालू है हमको तो कोई सुचना नहीं मिला था नरेंगा के माध्यम से उसके बाद मैरे को जो शायक सच अच्छे मुझे और मदूर को कि बार बार क्योंकि प्रताड़ी भी किया जाता है यहां काम करने वाले को बिचारे कई डिल्योरी वाली बैते हैं कई ही पंच ऐसे हैं कि राश्ट्रिक रामीर रोजगार गारंटी अदिनियम नरेगा को तैयार करना और उसे कारियानवित करना एक महतपुर कदम के तौर पर देखा गया है इसका आधार अधिकार और मांग को बनाया गया है जिसके कारण ये पूर्व के इसी तरह के कारिक्रमों से बिन्न हो गया है अदिनियम के बेजोड पहलूँ में समय बद रोजगार गारंटी और पंदरा दिन के भीतर मजदूरी का भुकतान आदी शामिल है इसके अंतरगत राज्य सरकारों को प्रोचसाहित किया जाता है कि वे रोजगार प्रदान करने में कोता ही ना बरतें क्योंकि रोजगार प कशीनों का कोई दखलना हो अदिनियम में महिलाओं को 33 प्रतिश्चत श्रम भागीदारी को भी सुनिष्चित किया गया है श्रम मद पर 60 प्रतिश्चत और सामिग्री मद में 40 प्रतिश्चत व्याय किये जाने की अधिक्तम सीमा निष्चित की गई है अब देखने का विश